कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC e pathshala classes को और करें अपने CGPSC and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं अध्याय 13 नगरीय विकास पर। देखिए, नगरीय विकास वाले टॉपिक ये बताने के लिए कोई ज्यादा फैक्ट नहीं है, जो चीजें बोर्ड पे लिखी हुई है उन्हीं चीजों को टू द पॉइंट आपको याद करना है। नगरीय निकाय वाले, नगरीय विकास वाले टॉपिक से ज्यादा क्वेश्चन एग्जाम में अब तक पूछे नहीं गए हैं इस इकोनॉमिक सर्वे वाले टॉपिक से। देखिए, इसमें जो है एक दो क्वेश्चन आते हैं जो बार बार रिपीट होते हैं। किस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं आगे लेक्चर के दौरान आप लोगों से डिस्कस करूंगा, ध्यान समझते हुए चलिएगा। देखिए, बोर्ड पर आपको बहुत सारी चीजें लिखी हुई दिख रही होगी, सारी चीजों को मैं यहां पर पढ़कर आपको नहीं बताऊंगा। ये जो सारी चीजें हैं, हमारा जो छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण का बुक आता है उसी का सारा कंटेंट यहां पर बोर्ड पे आपको दिखाई दे रहा होगा। ठीक है, जिन्होंने भी बुक लिया है वो सारा चीजें बुक से ही लिया गया है यहाँ पे। तो यहां हर चीजें को मैं आपको पढ़ के नहीं बताऊंगा, जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है उसे अंडरलाइन करके हाईलाइट करके आपको बताऊंगा और उन्हीं फैक्ट को आपको याद रखना है। ठीक है, ध्यान समझते हुए चलिएगा। देखिए, अध्याय 13 नगरीय विकास। सबसे पहले यहां पे ध्यान दीजिएगा, जब आप आर्थिक सर्वेक्षण का जो टॉपिक पढ़ेंगे, जो गवर्नमेंट का जो ऑफिशियल आता है, उसमें भी आपको एक आर्टिकल पढ़ने के लिए मिलेगा, अनुच्छेद दो सौ तिरालीस थ। अनुच्छेद दो सौ तिरालीस थ। अनुच्छेद दो सौ तिरालीस थ में नगरीय निकायों के गठन के बारे में बताया गया है। ठीक है, इस एक आर्टिकल को याद रखिएगा, इससे क्वेश्चन रिपीट भी होता है, इंपॉर्टेंट है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरालीस थ में नगरीय निकायों के गठन के बारे में बताया गया है। ठीक है, नगरीय निकायों का गठन, नगरीय निकाय जो कि आपके नगर पालिका निगम, नगर पालिका परिषद और नगर पंचायत के गठन के बारे में बताया गया है। ठीक है, यहां पर देखिएगा, यहां पर कुछ वर्ड लिखे हुए, वृहत नगरीय क्षेत्र, लघुत्तम नगरीय क्षेत्र और संक्रमणशील क्षेत्र। अब ये संक्रमणशील क्षेत्र क्या होते हैं इसे ध्यान से समझिए। संक्रमणशील क्षेत्र यानी कि आपका नगर पंचायत। ठीक है, नगर पंचायत को जो है आपका संक्रमणशील क्षेत्र कहा जाता है। नगर पंचायत को संक्रमणशील क्षेत्र मतलब देखिए यहां पर नगर भी लिखा हुआ है, यहां पर पंचायत भी लिखा हुआ है। पंचायत जो कि जनरली आपके ग्रामीण क्षेत्र से रिलेटेड है। अब देखिए, ये जो आपका जो संक्रमणशील क्षेत्र है, संक्रमणशील क्षेत्र नाम से स्पष्ट है, ऐसे क्षेत्र जो कि पहले गांव थे जिनका अभी अभी शहरी रूप में इनका विकास हुआ है, जस्ट अभी ये शहर बने हैं, इसलिए इन्हें नगर पंचायत कहा जाता है। नगर पंचायत मतलब ये अभी कुछ समय पहले गांव थे और अभी ये विकास करके शहर बने हैं। ठीक है, तो ये जो आपका संक्रमणशील क्षेत्र जो बताया गया है ये नगर पंचायत के लिए वर्ड यूज होता है। अगर हम बात करें हमारे प्रदेश में एट प्रेजेंट 14 नगर निगम, आपका नगर पालिका परिषद जो है ये 43, नगर पंचायतों की संख्या 112, टोटल अगर हम बात करें तो नगरीय निकायों की संख्या हमारे प्रदेश में 169। ये अभी आपकी नगरीय निकाय का यानी कि जो गवर्नमेंट का जो ऑफिशियल प्रशासनिक प्रतिवेदन आता है उसमें भी यही आंकड़े हैं, तो अभी फिलहाल इसको याद करते हुए चलिए। अगर हम बात करें, ध्यान दीजिएगा, यहां पर अगर हम जनगणना की बात करें शहरी क्षेत्र की, ठीक है, अगर हम बात करें शहरी छत्तीसगढ़ की बात करें, जैसे लास्ट क्लास में हमने ग्रामीण छत्तीसगढ़ का देखा था, देखिए शहरी छत्तीसगढ़ की अगर हम बात करें तो जनगणना 2011 के आंकड़ों के अनुसार छत्तीसगढ़ की कुल आबादी है 2.55 करोड़, यानी कि 2 करोड़ 55 लाख छत्तीसगढ़ की कुल आबादी है, जिसमें से 59,37,000 यानी कि उनसठ लाख सैंतीस हजार आबादी जो है ये निवास करती है आपकी शहरों में, ठीक है, ये निवास करती है आपकी शहरों में। ध्यान दीजिएगा, शहरी क्षेत्र के अंतर्गत प्रदेश की कुल आबादी का 23.24% आबादी निवास करती है। हमने देखा था प्रदेश में कितनी ग्रामीण आबादी जो है, कितनी ग्रामीण आबादी ये आपका निवास करती है गांव में, ये था आपका 76.76%। छत्तीसगढ़ की कुल जनसंख्या का 76.76% आबादी गांव में निवास करती है, जबकि 23.24% आबादी जो है ये शहरों में निवास करती है, काफी कम, एक चौथाई से भी कम है। यानी कि छत्तीसगढ़ की जो सर्वाधिक जो आपकी आबादी है ये गांव में निवास करती है, ठीक है। अगर हम बात करें सबसे तीव्र शहरीकरण पेटी की, सबसे तीव्र शहरीकरण पेटी की अगर हम बात करें, शहरीकरण पेटी मतलब ऐसा क्षेत्र जहां पर जो है एकदम तेजी से शहरीकरण हुआ है, तेजी से शहरीकरण हुआ है, तो वो है आपका रायपुर भिलाई पेटी। रायपुर भिलाई पेटी यानी कि जो आपका रायपुर जिला और आपका दुर्ग जिले का जो भिलाई है, उस उसका जो क्षेत्र है, जो एक पेटी बना हुआ है, उस क्षेत्र में जो है तीव्र शहरीकरण हुआ है। डायरेक्ट प्रश्न पूछ सकता है कि प्रदेश के किस आपके पेटी में सबसे तीव्र शहरीकरण हुआ है, तो वो कौन सी पेटी है, वो है आपका रायपुर भिलाई पेटी, ठीक। नेक्स्ट ध्यान दीजिए, राजीव गांधी स्वावलंबन योजना। पहले तो हम क्या पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं नगरीय विकास, तो हम इसके अंतर्गत जितनी भी योजनाएं पढ़ेंगे ये सभी के सभी नगरीय क्षेत्र से संबंधित है, ना कि ग्रामीण क्षेत्र, ना कि नक्सल बहुल क्षेत्र, नहीं कि ना कि महिलाओं से, ये पर्टिकुलर जो है ये शहरी क्षेत्रों से संबंधित है। ध्यान दीजिएगा, राजीव गांधी स्वावलंबन योजना, इसका जो उद्देश्य है, यहां पे वर्ड पे ध्यान दीजिएगा, असंगठित रूप से गुमटी ठेले एवं फेरी लगा करके जीविकोपार्जन करने वाले परिवारों का परिवारों के आर्थिक उत्थान की यह योजना है। असंगठित, असंगठित मतलब संगठन का मतलब होता है ऑर्गेनाइज्ड, असंगठित का मतलब जो ऑर्गेनाइज्ड नहीं है, ठीक है, जो जो ऑर्गेनाइज्ड नहीं है, जो किसी संस्था के अंतर्गत नहीं आते। असंगठित रूप से गुमटी ठेला, यानी कि अगर आप देखेंगे जैसे कि जो चाट गुपचुप का ठेला लगता है, जो आपका जैसे मिक्सचर बिस्किट बेचने वाला जो ठेले में जो बेचते हैं, सब्जी बेचते हैं, उनकी बात हो रही है। फेरी लगाकर, फेरी लगा करके यानी कि जो आप देखे होंगे गली मोहल्ले में निकलते हैं ठेला लेकर के, आवाज लगा लगा करके अपने सामान का प्रचार करते हैं, तो वो है आपके फेरी लगाकर। फेरी लगाकर जीविकोपार्जन करिए, जीविकोपार्जन करने वाले परिवारों के आर्थिक उत्थान संबंधित है ये योजना, राजीव गांधी स्वावलंबन योजना। देखिए, इस राजीव गांधी स्वावलंबन योजना के अंतर्गत प्रति गुमटी तीस हजार रुपए का प्रावधान है, नगरीय निकायों को शत प्रतिशत अनुदान।
यानी कि ये तो नगरीय योजना है। इसमें प्रति गुमटी, प्रति गुमटी तीस हजार रुपए की राशि का प्रावधान है, जो कि शत प्रतिशत अनुदान है। अनुदान का मतलब क्या होता है? ऐसी राशि जो कि सरकार के द्वारा दी जाती है और वो सरकार के द्वारा वापस नहीं ली जाती। देखिए, एक होता है आपका ऋण और एक होता है अनुदान। ऋण उस राशि को कहते हैं जो राज्य सरकार देगी और उसे कुछ समय के बाद कुछ ब्याज के साथ सरकार को वापस लौटाना है। अनुदान जिसे सरकार ने दिया तो है लेकिन उसे वापस लौटाने की जरूरत नहीं है। तो यहां पर बात हो रही है राजीव गांधी स्वावलंबन योजना, यह आया हुआ प्रश्न है, ठीक है। राजीव गांधी स्वावलंबन योजना के अंतर्गत प्रति गुमटी कितनी राशि का प्रावधान है? तो तीस हजार रुपए की राशि का प्रावधान है। इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन दो बार रिपीट हुआ है। राजीव गांधी स्वावलंबन योजना प्रति गुमटी राशि कितनी है? तीस हजार रुपए, ठीक है। अगर हम बात करें इस योजना के अंतर्गत अब तक सैंतीस सौ चौदह गुमटियों हेतु छह सौ बयालीस लाख रुपए की राशि स्वीकृत की जा चुकी है। तो यह है आपका राजीव गांधी स्वावलंबन योजना। इस राजीव गांधी स्वावलंबन योजना से ही रिलेटेड एक और योजना है जिसे अभी देखेंगे, पहले उसको कवर कर लेते हैं, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, राजीव गांधी स्वावलंबन योजना से भी रिलेटेड एक और योजना है, पहले उसे देख लीजिए। मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना, जैसे कि आपका वो राजीव गांधी स्वावलंबन योजना है, वैसे ही है आपका मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना। मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना क्या है? देखिए, नगरीय निकायों के बेरोजगार युवाओं तथा युवतियों को स्वरोजगार उपलब्ध कराने हेतु दुकान चबूतरा उपलब्ध कराना, वो है आपका राजीव गांधी स्वावलंबन योजना, जो कि गुमटी, ठेले और आपके फेरी वालों से संबंधित है। यहां पर बात हो रही है बेरोजगार युवक युवतियों को स्वरोजगार उपलब्ध कराने हेतु दुकान और चबूतरा उपलब्ध कराना, यानी कि यहां पर जो है गुमटी ठेले नहीं है, स्थायी रूप से एक जगह पर रह करके ये अपना धंधा करेंगे, अपना व्यवसाय करेंगे। ध्यान दीजिएगा, इस मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना के अंतर्गत अगर ये इसमें जो है बड़ी दुकान के लिए 1.18 लाख, 18 लाख यानी कि 1.18 लाख रुपए की राशि, छोटी दुकानों के लिए अंठानवे हजार रुपए और चबूतरा निर्माण के लिए पैंसठ सौ रुपए की जो है राशि इसमें प्रदान की जाती है, ठीक है। पैंसठ सौ है कि पैंसठ हजार है, देखना पड़ेगा, एक बार क्रॉस चेक करके आपको बताऊंगा, ठीक है। सॉरी पैंसठ सौ ही होगा ये, क्योंकि चबूतरा निर्माण है ना, चबूतरा निर्माण के लिए पैंसठ सौ रुपए की राशि जो है इसे प्रदान की जाती है। इसमें नगरीय निकायों में 50% ऋण और 50% अनुदान है। जैसे कि मैंने बताया, ऋण, ऋण वह राशि होती है जो कि राज्य सरकार प्रदान तो करेगी, लेकिन कुछ समय के पश्चात कुछ ब्याज के साथ उसे वापस भी लौटाना होगा। अनुदान जिसे सरकार ब-, सरकार जो है देगी, लेकिन इसे वापस करने की जरूरत नहीं होती, यह कहलाता है अनुदान। जैसे कि मान लीजिए अगर सरकार ने 1.18 लाख यानी कि एक दशमलव एक आ-, एक आठ लाख रुपए की राशि प्रदान की है, तो उसका 50% ऋण के रूप में वापस लौटाना पड़ेगा, यानी कि लगभग आपका उनसठ हजार के आसपास, और फिर और उनसठ हजार रुपए जो बाकी बचा हुआ है वो अनुदान के रूप में उसे लौटाने की जरूरत नहीं है, ठीक। तो ध्यान दीजिएगा, जो राजीव गांधी स्वावलंबन योजना है, राजीव गांधी स्वावलंबन योजना असंगठित क्षेत्र के गुमठी ठेले से संबंधित है, फेरी लगाकर जीविकोपार्जन करने वाले परिवारों से संबंधित है, जिसमें प्रति गुमटी तीस हजार रुपए का प्रावधान है।
उसके विपरीत ये जो आपका मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना है, ये स्थायी एक जगह पर रह करके व्यवसाय करने वाले लोगों से संबंधित है, जिसे बड़े दुकान के लिए एक लाख एक लाख अठारह हजार रुपए, छोटे दुकान के दुकान के लिए आपका अंठानवे हजार रुपए, जबकि चबूतरा, जैसे कि आप देखे होंगे बाजार वाजार जाते तो बाजार में सीमेंट के थोड़े से ऊंचे चबूतरे बने होते हैं, उसकी बात की जा रही है। चबूतरा निर्माण के लिए पैंसठ सौ रुपए की राशि का यहां पर प्रावधान है। ठीक है, तो यह है आपका मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना और राजीव गांधी स्वावलंबन योजना। ठीक है, अब थोड़ा सा पीछे चलते हैं। देखिए, दीनदयाल अंत्योदय योजना, दीनदयाल अंत्योदय योजना या इसे ही कहा जाता है राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन। इसका उद्देश्य क्या है? जिला मुख्यालयों व शहरी क्षेत्रों के गरीबी गरीबों को जीविकोपार्जन उपलब्ध कराने के लिए यह योजना जो है लाई गई है। इस ये योजना जो है ये प्रदेश के एक सौ छियासठ नगरीय निकायों में ये जो आपकी योजना है ये संचालित है। इसके जो लाभार्थी है ये पथ विक्रेता, बेघर व्यक्ति और स्व सहायता समूह जो है इस योजना के लिए लाभार्थी होंगे। देखिए, पथ विक्रेता यानी कि जो सड़क किनारे किसी फुटपाथ पे बैठ करके अपने सामान को बेचते हैं। इसके अलावा बेघर व्यक्ति जो घूम घूम करके सामान बेचते हैं और एक स्थान से दूसरे स्थान में जाकर के अपना बसेरा रखते हैं, और स्व सहायता समूह इसके इस योजना के लाभार्थी होंगे। इसमें जो वित्तीय पोषण है, जितनी भी वित्तीय पोषण निर्धारित होगी उसका साठ प्रतिशत जो है ये केंद्र सरकार वहन करेगी और चालीस परसेंट जो है ये राज्य सरकार वहन करेगी। हाँ, इसमें इंपॉर्टेंट है आरक्षण। दीनदयाल दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरीकरण रा, राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के अंतर्गत महिलाओं को 30 प्रतिशत, अल्पसंख्यक को 15 प्रतिशत, विकलांग को 3 प्रतिशत और एस टी एस सी को शहर में निवासरत एस सी एस टी प्रतिशत के आधार पर आरक्षण प्रदान किया जाएगा। इसमें केवल एक ही इंपॉर्टेंट है आरक्षण। वैसे तो इससे क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना नहीं है। ब्याज अनुदान की अगर हम बात करें, ब्याज अनुदान और सब्सिडी की, तो लगभग छह परसेंट का ब्याज अनुदान और सब्सिडी है। फालतू का क्वेश्चन है, पूछे जाने की संभावना बहुत कम है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट है आपका अमृत मिशन, मिशन अमृत। मिशन अमृत, ये जो आपका अमृत है, अमृत का फुल फॉर्म है अटल नवीनीकरण एवं शहरी परिवर्तन मिशन। अगर हम अमृत के फुल फॉर्म की बात करें तो यह है आपका अटल नवीनीकरण एवं शहरी परिवर्तन मिशन। इस मिशन का शुभारंभ हुआ था आपके 25 जून 2015 को। इस आपके मिशन अमृत के अंतर्गत एक लाख से अधिक आबादी वाले 500 से अधिक शहरों का चयन हुआ था। ठीक है, ऐसे शहर जिनकी आबादी एक लाख से अधिक है, तो पूरे देश भर में से 500 शहर का चयन हुआ था और हमारे प्रदेश के 9 नगरीय निकायों का चयन हुआ था इस योजना के लिए, इस मिशन के लिए। अब 9 नगरीय निकाय कौन कौन से हैं, देखिए ध्यान दीजिएगा, याद करने का तरीका बता रहा हूं। हमारे प्रदेश में टोटल आपके 5 संभाग है, 5 संभाग के 5 संभाग मुख्यालय। ठीक है, अगर हम सरगुजा संभाग के आपके संभाग मुख्यालय की बात करें तो वो है आपका अंबिकापुर। ठीक है, एक आपका अंबिकापुर, दूसरा बिलासपुर संभाग का संभाग मुख्यालय बिलासपुर, दुर्ग संभाग का संभाग मुख्यालय दुर्ग, रायपुर संभाग का संभाग मुख्यालय रायपुर और बस्तर संभाग का संभाग मुख्यालय वो है आपका जगदलपुर। ठीक है, जगदलपुर।
उसके अलावा ये, ये कितने हो गए, एक दो तीन चार पांच, टोटल नौ की बात हो रही है। भिलाई, राजनांदगांव, रायगढ़ और कोरबा, ये टोटल जो है नौ मिशन अमृत के अंतर्गत शामिल नगरीय निकाय है। बहुत पुराना क्वेश्चन है, इसमें एक बार पूछा गया है कि ये अमृत का फुल फॉर्म क्या है, अटल नवीनीकरण एवं शहरी परिवर्तन मिशन, ठीक है। यह प्रश्न बन सकता है कि मिशन अमृत के तहत हमारे प्रदेश के कुल कितने नगरीय निकायों का चयन हुआ, नौ नगरीय निकाय का। इसमें सुविधा क्या है, इस मिशन अमृत के अंतर्गत जल प्रदाय, सीवरेज, सेफ्टी मैनेजमेंट, उद्यान, हरित स्थल इसके प्रमुख घटक है। यानी कि मिशन अमृत के तहत जो है शहरों में परिवर्तन और उसका नवीनीकरण किया जाएगा। नवीनीकरण किस प्रकार से कर सकते हैं कि वहां उस शहरों में जो है प्रॉपर आपकी जल आपूर्ति हो, वहां का सीवरेज सिस्टम, ड्रेनेज सिस्टम सही सलामत हो, सेफ्टी मैनेजमेंट हो, उद्यान और हरित स्थल इसके प्रमुख घटक है। तो यह है आपका मिशन अमृत, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका mission smart city. Mission smart city और मिशन अमृत दोनों एक ही डेट को एक ही डेट को शुरू हुए थे, 25 जून 2015 को। भारत के कुल शहर, कुल 100 शहरों को, कुल 100 शहरों को स्मार्ट सिटी बनाने हेतु चयन हुआ था, ठीक है। पूरे भारत भर में से 100 शहरों का चयन हुआ था स्मार्ट सिटी बनाने के लिए। इसका भी शुरुआत हुआ था 25 जून 2015 को। इससे, इसके डेट से प्रश्न आया हुआ है एग्जाम में। छत्तीसगढ़ के तीन शहरों का चयन हुआ है आपके इस मिशन स्मार्ट सिटी के अंतर्गत, रायपुर, नया रायपुर और बिलासपुर, ठीक है। रायपुर जिले के दो, रायपुर और नया रायपुर, दोनों अलग अलग है, ठीक है। नया रायपुर या नवा रायपुर बोलिए, और एक बिलासपुर, इन तीन शहरों का चयन हुआ है स्मार्ट सिटी योजना के अंतर्गत। बस इससे ज्यादा इसमें कोई याद नहीं करना है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका राजीव गांधी आश्रय योजना। राजीव गांधी आश्रय योजना, ध्यान समझिएगा, आश्रय, आश्रय यानी कि रहने से संबंधित है। शहरी गरीबों को जमीन पट्टा प्रदान करना, ठीक है, जमीन का पट्टा प्रदान करना। देखिए, एक होती है जमीन की रजिस्ट्री, जिसमें उस भूमि का स्वामी, वो जो आपके भूमि है उसका भूमि स्वामी स्वयं वह व्यक्ति होता है। और यहां बात हो रही है पट्टा प्रदान करना, यानी कि गवर्नमेंट की जमीन है और गवर्नमेंट 30 साल या 40 साल के लिए उस जगह को किसी व्यक्ति विशेष को प्रदान करती है, लीज पर, पट्टा पर। तो शहरी गरीबों को जमीन का पट्टा प्रदान करना, यानी कि वो जमीन के स्वामी वो व्यक्ति नहीं है, वो जमीन के स्वामी सरकार है। वो जमीन पर रहने के लिए गवर्नमेंट ने उन्हें लीज दिया है, पट्टा दिया है, यानी अनुमति दी है 30 साल की, ठीक है। राजीव गांधी आश्रय योजना ये है क्या, ध्यान दीजिएगा। नगर पालिका निगम, नगर पालिका परिषद, नगर पंचायत में 19 नवंबर 2018 को निवासरत झुग्गी वासियों को स्थायी पट्टा प्रदान करना। ध्यान से समझिएगा ये है क्या, ये कोई नई योजना नहीं है। देखिए, गवर्नमेंट ने इससे पहले उन्नीस सौ चौरासी को पट्टा वितरित किया था और इस पट्टे की अवधि थी 30 साल, यानी कि उन्नीस सौ चौरासी के बाद से लेकर के अगर हम बात करें तो 2004 में, ठीक है, दो हजार, दो हजार चौदह में, दो हजार चौदह में जो है पट्टा समाप्त हो गया, ठीक है। तो अब जो है इस पट्टा का नवीनीकरण किया जा रहा है, नवीनीकरण किया जा रहा है। लेकिन नवीनीकरण करने में समस्या क्या है कि उन्नीस सौ चौरासी में सरकार ने जिस जिन व्यक्तियों को पट्टा प्रदान किया था वो व्यक्ति अब उस स्थान पर मौजूद ही नहीं है, क्योंकि उस जमीन की खरीदी बिक्री हो चुकी है। हो सकता ये जो है भले ही इलीगल है, लेकिन अब गवर्नमेंट के कंट्रोल से बाहर है, लोगों ने इसकी खरीदी बिक्री कर दी है। तो अब सरकार पट्टा का नवीनीकरण कैसे करे, तो उसके लिए गवर्नमेंट ने एक डेट डिसाइड किया है कि 19 नवंबर 2018 तक की स्थिति में जो भी व्यक्ति उस भूमि पर अगर निवास कर रहा है उसी व्यक्ति के नाम पर ही पट्टा प्रदान किया जाएगा। तो यह है आपका राजीव गांधी आश्रय योजना, जो कि शहरी गरीबों की जमीन के पट्टे से संबंधित है। बस आपको इतना याद रखना है और ये डेट याद रख लीजिएगा 19 नवंबर 2018, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका सौर सिटी प्रोजेक्ट, ठीक है, सौर सिटी प्रोजेक्ट। अब ये सौर सिटी प्रोजेक्ट क्या है, देखिए इसमें जो है पूरे भारत भर में से कुल पैंसठ शहरों का चयन हुआ है। प्रदेश के रायपुर और बिलासपुर का चयन हुआ है इस सौर सिटी प्रोजेक्ट के अंतर्गत। इसमें शहरों में परंपरागत ऊर्जा स्रोतों के स्थान पर सौर ऊर्जा को बढ़ावा देना, यह इसका मुख्य उद्देश्य है। अगले पांच वर्ष में दस फीसदी परंपरागत ऊर्जा की बचत का लक्ष्य है। इससे क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना बहुत कम है। इकोनॉमिक सर्वे में हर साल एक छोटा सा इस सौर सिटी प्रोजेक्ट का आता है करके आपको बताया जा रहा है, लेकिन इससे क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना बहुत कम है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, पौनी पसारी योजना। अब देखिए ये इंपॉर्टेंट है, जो आपकी पौनी पसारी योजना है ये क्या है, सबसे पहले इसको ध्यान दीजिएगा। पौनी पसारी योजना जो कि केवल नगरीय क्षेत्र से संबंधित है, पहला इंपॉर्टेंट फैक्ट जो बता रहा हूं उसको ध्यान दीजिएगा। प्रश्न पूछा जाएगा पौनी पसारी योजना किस क्षेत्र से संबंधित है, शहरी क्षेत्र से, ग्रामीण क्षेत्र से, आदिवासी बहुल क्षेत्र से, उपरोक्त तो सभी, ऐसे देगा। तो ध्यान दीजिएगा ये केवल नगरीय क्षेत्र से संबंधित है। किस प्रकार के व्यवसाय संबंधित है, तो परंपरागत व्यवसायों से संबंधित है। देखिए नगरीय क्षेत्र के परंपरागत व्यवसाय को बढ़ावा देने के लिए यह योजना प्रारंभ किया गया। अब ये परंपरागत व्यवसाय क्या है इसे ध्यान समझिएगा। पहला चीज तो ये पौनी पसारी योजना जो है ये शहरी क्षेत्र के लिए है। शहर के पूरे एक सौ, वन सिक्सटी नाइन नगरीय निकाय में इसका विस्तार है, ठीक है। वर्ष 2021-22 तक की स्थिति में टोटल दो सौ इकसठ परियोजनाएं स्वीकृत है इस पर, इस आपके पौनी पसारी योजना के अंतर्गत। अब इसके लाभार्थी कौन होंगे? लाभार्थी होंगे परंपरागत व्यवसाय में कार्यरत लोग। अब परंपरागत व्यवसाय में कार्यरत कौन कौन है? जैसे लुहार हो गए, बढ़ई हो गए, बुनकर हो गया, बांस के सामान निर्माता हो गए, चटाई निर्माता हो गए। जैसे कि अगर हम बात करें आज के डेट में अगर हमें कोई, हमें कोई लोहे की वस्तुएं चाहिए तो आज के डेट में परंपरागत परंपरागत के स्थान पर अब आ गया है मशीनीकृत। मशीनीकृत मतलब अगर हमें एक थाली भी चाहिए तो पहले के समय में एक थाली एक थाली बनाने के लिए लोहार के पास जाना पड़ता था, ठीक है, लोहे की कोई वस्तु ही बनाने के लिए हमें लोहार के पास, लेकिन अब क्या हो गया, सब ऑटोमेटिक हो गया। अब सभी के सभी डिपेंडेंसी जो है ये मशीनों के ऊपर हो गई, जिसके कारण ये परंपरागत व्यवसाय में लगे हुए जो लोग हैं इनका जो व्यवसाय है ये कम हो गया। तो गवर्नमेंट इन परंपरागत व्यवसायों को बढ़ावा देने के लिए पौनी पसारी योजना लाई है। इसके लिए क्या है, शहरी क्षेत्रों में एक बाजार लगाया जाएगा, यानी कि एक भूमि अलॉट की जाएगी जहां पर परंपरागत व्यवसाय के व्यवसायियों को ही वहां पर दुकान अलॉट किया जाएगा, ठीक है। तो यहां पर जैसे लोहार, बढ़ई, बुनकर, बांसों के बांसों के सामान निर्माता, चटाई निर्माता आदि को जो है शेड युक्त चबूतरा प्रदान किया जाएगा। शेड युक्त चबूतरा यानी कि जैसे कि आप बाजार जाते होंगे तो वहां पे सीमेंट का बना हुआ चबूतरा रहता है, उसके ऊपर कुछ नहीं, एक शेड लगा देंगे, एक छत लगा देंगे, उसकी बात हो रही है, ठीक है। इसमें प्रति नग 30 लाख रुपए की पात्रता निर्धारित की गई है, ठीक है, यानी कि प्रति व्यवसायियों को जो है 30 लाख रुपए की पात्रता निर्धारित है, जो कि शत प्रतिशत अनुदान है, ठीक। ध्यान दीजिएगा, इसमें जो है, इसमें 50% शेड महिलाओं के लिए आरक्षित है, 50% महिलाओं का आरक्षण है इस पौनी पसारी योजना के अंतर्गत, ठीक। इसमें जो है आपके अगर चबूतरे की बात करें, प्रति मानक बाजार डिजाइन अनुसार बड़े चबूतरे, ये ऐसी है, ठीक है। इस इस तरह आपको कुछ कुछ यहाँ पर याद नहीं करना, बस इतने ही फैक्ट आपको याद रखने हैं। यहाँ पर कुछ टेबल दिया गया है, वो टेबल भी उतना आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, यानी कि कितने नगरीय निकाय में कितनी योजनाएं स्वीकृत है। जैसे कि हमने देखा था अभी, जैसे हमने कुछ देर पहले देखा था कि इसमें टोटल कितनी योजनाएं स्वीकृत थी, 261, तो ये इतनी योजनाएं स्वीकृत है, कितने पूर्ण हो चुके हैं, कितने निर्माणाधीन है, ये मेंस आंसर राइटिंग में काम आता है, प्री और व्यापम के एग्जाम के हिसाब से उतना इंपॉर्टेंट नहीं। हाँ, ये 261 को थोड़ा सा याद रख लीजिएगा, इससे क्वेश्चन बन सकता है। कितनी योजनाएं स्वीकृत है पूछेगा तो टोटल जो है 261 परियोजनाएं स्वीकृत है इस पौनी पसारी योजना के अंतर्गत, ठीक। अब देखिए मुख्यमंत्री वार्ड कार्यालय, मुख्यमंत्री वार्ड कार्यालय क्या है? मुख्यमंत्री वार्ड कार्यालय जो है ये मुख्यमंत्री जन चौपाल के तर्ज पर जो है इस मुख्यमंत्री वार्ड कार्यालय की शुरुआत की गई 2 अक्टूबर 2019 को। ये डेट इंपॉर्टेंट है, डेट से क्वेश्चन पूछ सकता है कि मुख्यमंत्री वार्ड कार्यालय की शुरुआत कब हुई, 2 अक्टूबर 2019 को। देखिए अभी जो है वर्तमान में आपके कांग्रेस की सरकार है, इससे पहले बीजेपी की सरकार थी, यानी कि जब डॉक्टर रमन सिंह मुख्यमंत्री थे उस समय वो जो है जन चौपाल का आयोजन करते थे, यानी कि मुख्यमंत्री आवास में एक दिन डिसाइड किया जाता था, निर्धारित किया जाता था, और उस डेट में आम जनता से इंटरेक्ट करते थे मुख्यमंत्री जी, और मुख्यमंत्री जी आम आम जनता से जो है इंटरेक्ट यानी कि उनसे मुलाकात करके उनकी समस्याओं को सुन करके उसका निदान करने का प्रयास करते थे। तो अब क्या है कि हर एक व्यक्ति विशेष का अलग अलग जिले में निवास करते हैं, तो हर एक व्यक्ति विशेष का मुख्यमंत्री आवास में जा पाना संभव नहीं है।
तो मुख्यमंत्री जन चौपाल के तर्ज पर लाया गया है मुख्यमंत्री वार्ड कार्यालय, यानी कि हर जिले में जो है बहुत सारे वार्ड होते हैं, ठीक है। तो हर वार्ड में जो है आपका वार्ड कार्यालय की स्थापना की जाएगी। प्रत्येक नगरीय निकाय में वार्ड कार्यालय की स्थापना की जाएगी। जन समस्या यानी कि जो है वार्ड में क्या समस्या हो सकती है, स्वच्छता, पर्यावरण, स्ट्रीट लाइट, जल प्रदाय, सामुदायिक भवन की आरक्षण की समस्या, लाइसेंस, कर संबंधी समस्या जो है वो वार्ड कार्यालय में जाकर के बताएंगे आम जनता और उसका निराकरण करने का प्रयास किया जाएगा इस वार्ड कार्यालय में, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करें कि वार्ड कार्यालय का गठन किस प्रकार से किया जाएगा, तीन लाख से अधिक आबादी पर दो वार्ड कार्य, दो वार्डों को मिलाकर के एक वार्ड कार्यालय होगा, ठीक है। दो वार्डों को मिलाकर के एक वार्ड कार्यालय और दो से तीन लाख की आबादी पर तीन वार्डों को मिलाकर के एक वार्ड कार्यालय का गठन किया जाएगा। इसमें इंपॉर्टेंट है केवल आपका दो अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस, इस डेट में मुख्यमंत्री वार्ड कार्यालय की शुरुआत हुई थी, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका मिशन क्लीन सिटी। अब मिशन क्लीन सिटी क्या है, देखिए इसमें मैंने बताया ना, बताने के लिए कोई ज्यादा फैक्ट नहीं है, केवल उल जलूल की चीजें हैं, एक दो बार क्वेश्चन आया है करके पढ़ाना भी जरूरी है। मिशन क्लीन सिटी, ये जो मिशन क्लीन सिटी है ये समस्त नगरीय निकायों में वैज्ञानिक रीति से यानी कि वैज्ञानिक तकनीक से ठोस अपशिष्ट का प्रबंधन यानी कि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट करने के लिए है आपका मिशन क्लीन सिटी। देखिए अगर हम बात करें कि हमारे प्रदेश का सबसे स्वच्छ नगर निगम कौन सा है, तो वो है आपका अंबिकापुर। अंबिकापुर नगर निगम ठोस पुन ठोस पुनर्चक्रीकरण योग्य कचरे के पृथक्करण की अवधारणा पर आधारित है, ठीक है। इसी मॉडल पर जो इसी मॉडल पर प्रदेश के एक सौ छियासठ नगरीय निकायों में मिशन क्लीन सिटी लागू किया गया है। अभी मिशन क्लीन सिटी है क्या? देखिए अंबिकापुर नगर निगम का जो आपके सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट है, जो उसका जो जो सिस्टम बनाया गया है उसी को फॉलो किया जा रहा है, उसी मॉडल को फॉलो किया जा रहा है नगरीय निकाय में। जैसे कि स्व सहायता समूहों के माध्यम से घर घर, दरवाजे दरवाजे में जाकर के कचरे का कलेक्शन करना, ठीक है, S L R M centre का संचालन करना, ऑर्गेनिक कचरे की कंपोस्टिंग तथा अंतिम श्रेष्ठ अपशिष्ट के लिए लैंडफिल का निर्माण करना, ये जो है एक मैनेजमेंट है, एक सिस्टम है, ठीक है। अगर हम बात करें आरडीएफ, बिलासपुर और रायपुर नगर निगम में आरडीएफ यानी कि रीयूज डिराइव्ड फ्यूल संयंत्र की स्थापना कर कचरे का प्रसंस्करण करके यानी कि प्रोसेसिंग करके कचरे से फ्यूल का निर्माण किया जा रहा है, ठीक है। यानी कि बिलासपुर और रायपुर के नगर निगम में आरडीएफ रीयूज यानी कि ऐसे कचरे जो रीयूज हो सकते हैं, रीयूज डिराइव्ड फ्यूल संयंत्र स्थापित किया गया है जिससे कचरे से फ्यूल का निर्माण हो रहा है। तो आपको बस ये याद रखना है कि ये आरडीएफ तकनीक पर आधारित कचरे का प्रसंस्करण संयंत्र कहां पर स्थापित है, बिलासपुर और रायपुर नगर निगम में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, यहां ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट है आपका भागीरथी नल जल योजना। इसमें ज्यादा डिटेलिंग कुछ नहीं करेंगे, बस एक याद रखिएगा कि भागीरथी योजना का संबंध किससे है। भागीरथी योजना का संबंध है आपका नल जल योजना से, यानी कि पेयजल जैसी मूलभूत सुविधा से वंचित गरीब परिवारों को निशुल्क जल संयोजन प्रदान किए जाने की योजना है। आपसे डायरेक्ट प्रश्न पूछा जाएगा कि भागीरथी योजना का संबंध किससे है, यह जो है आपका ये निशुल्क जल संयोजन प्रदान किए जाने की योजना है, यानी कि नल जल योजना है। आप ऐसे याद रख सकते या, याद रख सकते हैं, भागीरथी योजना जो कि एक नल जल योजना है। इससे ज्यादा फैक्ट इसमें हम कुछ भी नहीं पढ़ेंगे, बस आपसे अगर पूछा गया तो यही पूछा जाएगा कि भागीरथी योजना क्या है, यह एक नल जल योजना है, यानी कि नल संयोजन प्रदान किए जाने की योजना है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी। प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी जिसकी शुरुआत हुई थी 25 जून 2015 को, नाम से ही स्पष्ट है। शहरी इलाकों में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, निम्न आय वर्ग, मध्यम आय वर्ग के गरीब परिवारों परिवार जिनके पास खुद का घर नहीं है या कच्चे घर है, कच्चे घर यानी कि मट्टी के बने हुए घर, उन्हें स्वयं का पक्का मकान उपलब्ध कराने के लिए ऋण उपलब्ध कराना, यह उद्देश्य है प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी का। ठीक है, अब इसके हितग्राही कौन होंगे? शहरी आवासहीन गरीब परिवार, यानी कि ऐसे शहरों में रहने वाले गरीब परिवार जिनके पास स्वयं का आवास नहीं है। अल्प आय वर्ग जिनकी आय जो है तीन लाख से कर, तीन लाख से कम है, देश में कहीं भी पक्का मकान ना हो। ठीक है, दिनांक 31/8/2015 से पूर्व निकाय क्षेत्र क्षेत्र अंतर्गत ये निवासरत हो, ये इसके टर्म्स एंड कंडीशन है। देखिए, अगर हम बात करें इस योजना के दो घटक है, एक है आपकी मोर जमीन मोर मकान और दूसरा है मोर जमीन मोर चिन्हारी। अब ये है क्या, इसे समझिएगा, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। मोर जमीन मोर मकान और आपके मोर जमीन मोर चिन्हारी। देखिए, अगर हम मोर जमीन मोर मकान की बात करें तो इसके अंतर्गत स्वयं की उपलब्ध भूमि पर आवास का निर्माण करना, ठीक है, ऐसे व्यक्ति जिनके पास स्वयं की भूमि तो है लेकिन उस पर मकान नहीं बना हुआ है। मोर जमीन मोर चिन्हारी, जिसमें क्या है, अस्थायी गंदी बस्ती एवं अव्यवहार्य स्थायी झुग्गी बस्ती की व्यवस्थापन हेतु, यानी कि जो झुग्गी बस्तियां हैं उन्हें बस्तियों से निकाल करके गवर्नमेंट किसी एक स्थान पर जो है उन्हें मकान बना करके देगी और उन्हें शिफ्ट करेगी। यानी कि झुग्गी बस्तियों को हटा करके गवर्नमेंट उनके लिए सेपरेट एक मकान, यानी कि मकान एक सोसाइटी बना करके देगी जहां उन्हें शिफ्ट करेगी। तो मोर ज, मोर जमीन मोर मकान का जो है इसके अंतर्गत व्यक्ति के पास स्वयं का भूमि तो है लेकिन मकान नहीं है। और मोर जमीन मोर चिन्हारी में क्या है, इसमें झुग्गी बस्तियों को हटा करके कहीं दूर गवर्नमेंट जो है उन्हें मकान बना करके उन्हें व्यवस्थापित करेगी। ठीक, अगर इसके भी टर्म्स एंड कंडीशन है, अधिकतम 30 वर्ग मीटर आपके कारपेट एरिया का निर्माण करेगी इसमें गवर्नमेंट। व्यक्तिगत आवास निर्माण हेतु 4 किस्तों में 2.29 लाख की सब्सिडी प्रदान करेगी।
वैसे ही मोर जमीन मोर मकान के अंतर्गत शासन द्वारा बहुमंजिला इमारत, बहुमंजिला इमारत जो है जिसमें मूलभूत सुविधाओं के साथ साथ 30 वर्ग मीटर क्षेत्रफल का फ्लैट निर्मित हो, ठीक है, इसमें जो है बहुमंजिला इमारत बनाएगी और उसी में अलग अलग फ्लैट बना करके गवर्नमेंट जो है उन्हें व्यवस्थापित करेगी। शासन जो शासन द्वारा कुल राशि चार लाख रुपए अनुदान के रूप में प्रदान किया जाएगा। हितग्राहियों हितग्राहियों को रुचि अनुसार पचहत्तर हजार, हजार में आवास उपलब्ध कराए जाएंगे, ठीक है। तो ये है आपका मोर जमीन मोर मकान, मोर जमीन मोर चिन्हारी, ठीक। नेक्स्ट है आपका नरवा गरवा घुरवा बाड़ी योजना, जिसके अंतर्गत गौठान निर्माण। देखिए नगरीय निकायों में गोधन यानी कि पालतू आवारा दोनों के रखरखाव हेतु पारंपरिक एवं प्रचलित व्यवस्था स्थापित करना, यानी कि गौठानों का निर्माण करना। इस नरवा गरवा नरवा गरुवा घुरवा बाड़ी योजना के अंतर्गत गौठानों का जो निर्माण हो रहा है, गौठान निर्माण हेतु 300 गौधन हेतु 3 एकड़ की भूमि दी जाएगी, यानी कि 300 पशु यानी कि मवेशियों को रखने के लिए 3 एकड़ की भूमि अलॉट की जाएगी शहरी क्षेत्रों में, ठीक। अगर हम प्राधिकृत अधिकारी की बात करें तो मुख्य नगर पालिका निगम अधिकारी जो है इसके मुख्य प्राधिकृत अधिकारी होंगे, बस इतना ही याद रखना है। इसमें यह याद रखिएगा कि 300 गौधन के हेतु 3 एकड़ की भूमि अलॉट की जाएगी, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। देखिए ये जो आपका नगरीय विकास वाला टॉपिक है ये जबरदस्ती का टॉपिक है। कुछ बेसिक एक दो लाइन कभी क्वेश्चन बन गए तो बन गए, ज्यादा क्वेश्चन पूछने की संभावना नहीं है, लेकिन हाँ सिलेबस में है, पढ़ाना भी जरूरी था इसलिए इसे कवर कराया गया। अब इसके बाद के जो टॉपिक है वो इंपॉर्टेंट है, जैसे कि आपका शिक्षा बचा है, स्वास्थ्य बचा हुआ है, सामाजिक सेवाएं बची हुई है, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से पढ़ने की जरूरत है, स्पेशली आपका शिक्षा और स्वास्थ्य वाला टॉपिक, ठीक है। आज के लिए इतना ही। किसी प्रकार डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।